ये है वक्तु मीडिया देवन की सरजमी जो नक्षाए दुनिया पे अपने दीनी मरकज इतारा दारलूम देवन से जानी पहचानी जाती है के मशहूर व मारूफ उस्ताद शायर डॉक्टर सदाकत देवन्दी के मजमुआ घजलिया मतलए अवल का रसमे इजरा सिम्रा फार्मेसी एंड फार्मा किलिनिक के ताउन से 22 अक्तूबर 2017 को मजफ़न नगर के महफिल रेस्टोरेंट में अमल में आया इस तक्रीब के चीफ गेस्ट रहे जामिया मिलिया इसलामिया देहली के शौबए अर्दू के सदर प्रोफेसर शेहपर रसूल साहिब और सदारत फर्माई डॉक्टर अमीर आजम कुरेशी साहिब निजामत के फराइज अंजाम दिये महतरम अब्दुल्हक सेहर मुझफ़ जोरेज मिया और डाक्टर शादाब मिया का तक्रीब में भर पूर्ताउन रहा प्रोग्राम के कन्वीनर रहे जनाब शाहिद जिगर और नायब कन्वीनर रहे तारिक अक्मल उस्मानी सिलसला आगे बढ़ाते हैं और डाक्टर सदाकेस साफ फर्मा रहे हैं कि जो आपकी निगाहे इलतफात हो जाए मेरी हयात मुकमल हयात हो जाए आपके अपने एक देरीना साथी सेद इलतफात हुसैन बगा जो फुर्काजी से तश्रीफ लाए हैं इस्तक्बाल कीजिए सेद इलतफात हुसैन बगा मुथरम सद्र मेमान जीवे कार और मौजीज हाजिरिन महफिल को मेरा आदाब और बानी महफिल को मुवारक बाद पेश करता हुए ये एक किता किता क्या शिरे कृष्ण के हुदूर में सुदावा की पोठली समात फरमाईए सरगोशियां घजल से सरगोशियां घजल से कहीं दर्सो आगई सरगोशियां घजल से कहीं दर्सो आगई सरगोशियां घजल से कहीं दर्सो आगई फने अरूज से भी मुजयन है शायरी और हुसने तखयूलाथ फसाहत लतीफ तंज हर खू सिमट के मतलए अबवल में आगई अब ये जो मैंने किता अर्ज किया है इसमें कितनी सदाकत है कि इस मधासराई में ये मधासराई है ये हकीकत है तो अब ये आपको मैंने पेश किया है इसका पहला मिस्रा समात भाई सरगोशियां घजल से कहीं उसनों आगई सरगोशियां देखिए आपके ये अशार तो आपने सुने हैं लिए होंगे गालबन शाय सरी तो इसमें सरगोशियां हैं तो आपके ही मजमुएं से ये समात भर्माई ये शेयर एगजल हमको भी दरकार इनायत है तेरी मुस्तहिक हम भी तो कुछ मीर की जागीर के हैं और ऐसा भी क्या के अर्जे तमन्ना पे हा नहूं शायद है हम कलाम किसी बेजबा से हम आगे आता है दर्स आपने ये शेयर सुना भी होगा लेकिन मैंने इसे दर्स में लिया है तुम्हारी बात बजाही सही मगर बेटे तुम्हारी बात बजाही सही मगर बेटे बड़ों के सामने नजरे जुका कर रखते हैं तुम्हारी बात अब आते आगे आता है आगे ही ये आगाही आगाह करते हैं आप ये नई नसल है बरदाष्ट कहां जर्बीन है ये नई नसल है बरदाष्ट कहां जर्वीन है कीजिए आप भी कुछ तीरे नसियत में कमें ये नई नसल है बरदाष्ट कहां जर्वीन है कीजिए आप भी कुछ तीरे नसियत में कमें ये तो पहला मिस्रा हो गया है दूसा मिस्रा है फन्ने उरूज से भी मुजयन है शायरी फन्ने उरूज तो फन्ने उरूज में आपने सरकाते शायरी और मत्रुकात से आपने परहिज किया है आपकी शायरी इसे बरी है एतरा में हर्प इल्द और शिकस्त नारवा का ख्यार रखा है आपने ये आपकी फन नशाहरी है अब तीसरा मिसरा होता है हुसने तख्यूलाद फसाहत लतीफ तंज आपने हुसने तख्यूलाद आपका तख्यूल दे कहां परवाज कर रहा है रहा मिजाज नपहला सबोत तख्यूल भी घजलत चीन लिया वक्तने तख्यूल भी और सुबु अजीज मैं सब्र ही नहीं सब कुछ सुबु अजीज मैं सब्र ही नहीं सब कुछ चलक के देख के मुझ मैं है काफ़ कुल कुल भी चलक के देख के मुझ में है कैफे कुलकुल भी अब पसाहत आपकी पसाहत खुश कलामी देखिए सबसे मिलना वो ही दिल से वो ही बातें करना सबसे मिलना वो ही दिल से वो ही बातें करना डंग अपना है पुराना वो ही बच्पन वाला दंग अपना है पुराना वही बच्पनवारा आप बहुत श्टेर में परमाते हैं तुम से मुम्किन हो तो हम राह मेरे लौट चलो मुंतजिर घर है मेरा चोटे से अंगनवाला और अब आता है तंज लटीफ में तो ये शेर आपने सुन ही लिया कितना अच्छा तंज है स्याओ जरा देखके हातों को बढ़ाना स्याओ जरा देखके हातों को बढ़ाना हर शाख की खोकर में परिंदेने रहते हर शाख कि अगर किसी पर तनकीद ही की है तो बड़े खूबसूरती के साथ आप ने अपने अशार में कनाय का इस्तेमाल किया है तीर तलवार नहीं चलाई विल्कि कनाय से काम लिया है सब कुछ कह दिया लेकिन कला है में का और मैं आखिर में दूआ गो हूँ कर आपका मजमुआ इसानी जल्द मुकमल होकर मंदर आम पर आए और फिर मुबारक बात पेश करता हूँ हादर ने मजली से समाख राशी के लिए माफिक अतल लगा है जनाब इल्तफाद सहब अपने ख्यालात का इजार फर्मा रहे थे इसी दौरान डॉक्टर आस मुहम्मद अमीन हाजी बदरुद जमा खान सहब और महतरम जफर्याब खान सहब यहां पर तश्रीफ फर्मा हुए हैं हम उनका इस्तक्बाल करते हैं आईए इस्तराद दोस्तों आप देख रहे थे मुझफर नगर के मशहूर वा महरूफ शायर जनाब डॉक्टर सदाकत दिवबंदी सहाब के मजमुआ घजलियात मतला अवल का रसमे इजरा का ये वीडियो डॉक्टर सदाकत दिवबंदी सहाब का एक ऐसा शेर है जो पूरी दुनिया में लोगों को याद हो गया है और वो शेर किसके लिए कहा है ये आप हमें बताएंगे आप भी सुनिए कब्जा मस्जिद पे नहीं कल्ब पे करना था तुम्हें तुम्हें तुमको आया ही नहीं हम पे हुकुमत करना तुमको आया ही नहीं हम पे हुकुमत करना ज़ूर बताईएगा ये शेर कैसा लगा और उनकी किताब मतला अवल का रसमे इजरा का ये वीडियो कैसा लगा वल डॉक्टर सदाकत देवबंदी मुझे इजादत दीचे